देखे कल सवाल ये था कि कहीं बोल्ट हमारे नट बोल्ट न खोल दें पर जवाब है कि जहां मैटर बड़े होते हैं वहां किंग कोली खड़े होते हैं सवाल ये था कि कहीं केन विलेमसन हमारी उम्मीद में आग लगा कर फिर से तो नहीं निकल जाएगा पर जवाब है कि शामी भाई के आगे कोई बोल सकता है क्या सवाल था कि क्या 2019 की हार का बदला हम ले पाएंगे और जवाब है ले लिया ब्रो नीजिलेंड की आईसी की तैसी करदी ब्रो शामी भाई ये क्या रूटीन बना रखा है आपने पहले तो आप बिर्यानी खाते थे अब तो आप टीमों के आधे-आधे बल्लेबास खा जाते हो विलियम सेन बोल रहा है कि IPL में हम दोनों सेम टीम से थे कमसे का मुसी का लिहास कर लेते लेकिन शामी भाई के आगे कोई बोल सकता है क्या शामी भाई ने मेरी मेंटल हेल्थ खराब होने से बचा ली वरना एक तॉस को रोई चर्मा ने जीत लिया और पहले बैटिंग करने का फैसला किया जो कि एकदम सही फैसला था क्योंकि अफगानिस्तान के खिलाफ मैक्सिल वाला मैच अकर निकाल दें तो यहाँ पर सारी टीम वही जीती है जिन्नोंने पहले बल्ले बाजी करी है और रोई चर् सहीर केल राउट शतक लगा पार है क्योंकि कल एक बार फिर उन्होंने आकर टीम इंडिया को इतनी तेज शुरुआत दी कि शुरुआत का रंडेट हमारे लिए कुशन बन गया चार साल पहले हुए सेमी फाइनल में पांच रन पर तीन विकेट वाला जो स्कोर कार्ट था वो हम एक जटके में भूल गये थैंक्स तू रोहिच शर्मा एक बार फिर शर्मा जी के बेटे गये तो शर्मा जी का दामाद आ गया कल 15 नॉंबर था सचिन का इंटरनाशनल क्रिकेट में आखरी दिन कोली सेमी फाइनल उसी मैदान पर खेलने उतरे जहाँ पर सचिन ने अ कि कोली नॉकाउट मुकाबलों में चोक कर जाते हैं तो ले भाई तेरे नॉकाउट वाले जोक पर भी उस आदमी ने मुत्र विसर्जन कर दिया है लेकिन इतनी बढ़िया पारी खेलने के बावजूद कोली दिन के सबसे बढ़िया बले बास नहीं थे क्योंकि ये टाइट खेलते तो उनकी भी सेंचुरी हो जाती और आपको तो पता ही है कल वो मेरे माई लेवन सरकल अप टीम के कैप्टन थे लेकिन चलो कोई नहीं उनके लावा मेरी टीम में कोली शमी भी तो थे मैं तो जीता लेकिन अभी मौके खत्म नहीं हुए है आज एक जबर्दस सेमी फ फाइनल से पहले अगर आपने डाउनलोड करके पहले डिपोसिट कर दिया तो आपको मिलेगा 2100 रुपए का जॉइनिंग बोनस इसके साथ जो बंपर प्राइस मिलेंगे वो मैं आपको अल्री बता चुका हो मेरा कूपन को इस्तिमाल करो 20% एक्स्रा कैश भी मिलेगा बाक से शमी आते ही दो विकेट लेगे ऐसे में अपन एक दुम फूल चौड में आ गया है एक बार तो खयाल आए कि टाइम वेस्ट मत करो यहीं से न्यूजिलेंड को आकलेंड और इंडिया को एहमदाबाद की टिकेट कटवा दो लेकिन इसके बाद हमारे साथ चोट होने लग से खाई थी धरमशाला में कल उन्होंने फिर से लगा दी हमारी आँखों के सामने अंधेरा चाने लगा हमारे दिल से आ निकली कि रोहिद भाहिया कुछ करो हमारे पास तो थेरिपी के पैसे भी नहीं है और रोहिद भाई ने हमारी मेंटल हेल्ट सुधारने के लिए कोशिश बहुत करी लेकिन शमी भाई ने सेमी फाइनल को शमी फाइनल बना डाला वो गेंद बाजी के किंग बन गए और कोली के रेकॉर्ड तोड बले बाजी के बाद रेकॉर्ड तोड गेंद बाजी भी कर डाली साथ विकेट लिए वन डे इंटरनाशनल में ये किसी भी भारती के इंदबाज का बेस्ट बाॉलिंग फिगर है वो इस वर्ल्ड कप में सबसे आदा विकेट लेने वाले के इंदबाज भी बन गए और वर्ल्ड कप के इतियास में सबसे जल्दी 50 विकेट लेने वाले बॉलर भी बन गए शमी की तारीफ लिखने बैठोंगा तो दूसरे सेमी फाइनल भी खतम हो जाएगा और वो मैं नहीं चाहता क्योंकि जितना ब्लॉग बस्टर कल का मैच था उतना ही आज का भी मैच है और उतने ही तगडे प्राइजेज भी हैं माई लेवन सरकल अप पर इसले आप आज की टीम देख लो स्क्रीन पर दिख रही है विकेट कीपर कुंटन डिकॉक, हेंरी क्लासन, बल्ले बाजी करेंगे ट्रेविस हे, डेविड वार्नर और रसीव अंदर दूसरे आल राउंडर होंगे ग्लेन मैक्सवेल, यांसन और मारक करम जक्की की इंदवाज होंगे पैट कमिंस, जैंपा और केश्व महराज कप्तान बनाऊंगा यांसन को जबकि उपकप्तान है कुईंटन डिकॉप आप भी जल्दी से माईलें सरकलाप पर अपनी टीम बनाओ, आप डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में जाओ और याद रखना बागी देखो सपोर्ट तो मैं साउथ अफरीका को कर रहा हूँ, क्योंकि ऐस्टेलिया वालो लालच बुरी बला है लालच अब खाली टीम इंडिया के उपर सूट करता है, रोईद भाई आप एक मैच और जीतो, इंडिया की तारीफ में और भी वीडियोज बनेंगे लेकिन कल हम आएंगे दूसरे सेमी फाइनल की रिपोर्ट के साथ, आप हमारे चैनल के सब्सक्राइब करना अगर अब तक नहीं किया है तो फेस्बुक पे देखें तो पेच को लाइक करना तैंक्यू फॉर वाचिंग, जल्दी मिलते हैं, जैहिंद